अपने मन पसंदीदा ड्रामा से जुड़े रहने के लिए अभी जाएं और मन टीवी को लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें मन टीवी सब कुछ मन चाहा पटवारा बेटियों का प्लीज तुम जो बोलोगी मैं सब करने के लिए तयार हूँ तुम जितनी कीमत मांगोगी मैं देने के लिए तयार हूँ बस बस प्लीज तुम अब कोहल बत काटना अमी अगर ये पैसे मैंने टाइम पर नहीं दिये ना मेरी जान को बहुत खत्रा है अजर बेटा ये तुम क्या कह रहे हो अमी सच कहरो मुझ पर पंधरा लाग का करजा है जो मुझे हर सूरत में देना है मैं हादिया को कहीं से भी ढूंड करने कालूगी आपी हम दोनों थाने चलते हैं ना पुलिस हमारी मदद जरूर करेगी कोई हमारी मदद नहीं करेगा हमें खुद कुछ करना पड़ेगा एक बार पैसे आ जाएं फिर ये नई गाड़ी भी लूँगा नया मकान भी बनाऊंगा और जलने वाले जलेंगे कि जबर तक की कैसे कर रहा है भाई हालू खालू प्लीज मेरी मेन थाज़ हादिया को बचा ले अरे हैंटा क्या हूँ और बड़ा किक्षी कर रहा है हादिया बहुत मुश्कल में उसको किसी ने अख्वा कर लिया है उसकी जान बहुत खत्रे में कोई ब्सक्रत्स कुछ भी नहीं कर रहा है वह सबस्भा आपको फोन करती हूं तो वह रोने लगती हैं। कोई हमारा साथ नहीं दे रहा है। ओओओओओओवज़। चीक है भाई तुम्हार फिकर मत करो, किसी ऐसी बात कर। भाई तुम भैने जो हैं हमारे बच्छों की तरह हूँ भाई। हम तुमसे बहुत प्यार करतें हैं... तुम्हारी भलाई चाहते हैं... भाई खालू तुम्हारा कितना भी सख दिल क्यू ना हो... लेकिन तुमसे बहुत प्यार करता है। अरे सारी बात का मुझे हिल्म है... हादिया वापस आजाएगी। खालू, आप सच कह रहे? लगी खुशियों से बर तूँगा ये तुम्हारे खालू का वादा है जा मेरे बच्चा जा तुम जा शावश छोड़ दो मुझ पर खालू पर छोड़ दो खालू पर छोड़ दो जहुर भाई आप हमारे बुलाने पर हमारे घर आए हमारे लिए बड़े अजास की बात है आप खावर की बेहन है मेरे लिए बाएस एहतराम और काबल इज़त है मुझसे अगर कोई खेर की बात हो सकती है तो मेरे लिए यही इतमरान की बात है धर्वाय यकिन करें जहर्वाय यकिन करें को हाजिर यह सह पूदे है यह संते है यही बहुत है आप से ये तो आप लोगों की मौभबत है मेरे लेक कोई खिद्मत हो तो हाजिरू आप आ गए हमारे लिए यही बहुत है जहूर भाई आपको तो पता है कि जाइधात के तमाम हिसाब किताब आप ही को पता है और जहूर भाई, अब वक्त आ गिया है आपको सही सुरत अहल से आगा किया है कैसी सुरत अहल? मेरे ख्याल में तो बटवारे की बात उस वक्ते हो गई थी समाम चीजें लिख ली गई थी और वो सारा प्रूफ है मेरे पास और पिर जब आप लोग कहेंगे मैं आपके हवाले कर दूँगा अरे जगुर भाई इससे अच्छी क्या बात है हम तो खुद ये चाहते हैं कि जो हमारे ये बच्चियों का हिस्सा है वो उनके बड़ों के हवाले किया जाए देखें मेरे ख्याल में तिनों खानडानों का मौझूद होना बहुत जरूरी है वो बत आपके ठीक है लेकिन अब हालात कुछ और है क्या हालात है बहन मैं कुछ समझ नहीं पा रहा जबर भाई मैं कोशिश करता हूँ कि आपको समझाओ वो जो मंजली बच्ची है जो सबा से छोटी है जो अपने खालू के पास रह रही है खाला के पास रह रही है उसके साथ कुछ अच्छा सलूक नहीं हो रहा क्या हो रहा है जफर को तो आप जानते हैं ना जनाजे पे मुलागात भी हुई थी आपकी वो जो उसका खालू है एक नंबर का जुआरी छटा हुआ बदमाश उचक का नौसर बाज है वो अपना पूरा बिजनिस पी चुगा है इस जुए में ठीक है ना और अब जो है वो सारा बच्ची जो है उसके हिस्से के पीछे आँख लगा कर बैठा हुआ कि कम मिलेगा कम मैं हड़प कर जाओं से अब अगर आपने या जो भी जो भी फैसला होगा अगर उसे उसकी जायदाद दे दी तो यूं समझें कि सारा तो नहती हो गई दमड़ी भी हाथ नहीं आईगी उसके वो तो फुटपाथ पे आगई समझें जुबेर साब मसला यह है कि मुझे इल्म नहीं कि आपकी बात कहां तक ठीक है मुझे इस सिल्सले में सभा से बात करने हो वो सबसे बड़ी है हमें उसकी राए लेनी चाहिए ठीक है मैं उसे बलवाती हूँ लेकिन तहले खाना खा लीजे मैं खाना लगवाती हूँ अरे ने ने बेन खाने का तकलुफ ना करें भाई आपके लिए इस पेशली तो बनवाए है कोफते इस बाले हम भी खा लेंगे कहा मिलते हैं उसके बाद पिर मिल बैठके कोई गुजारिशाथ वगरा कर लेंगे जो आपसे हमें करना हो ठीक है ना अजले में लगाती तो यह थो बाई बस और क्या था Samya Samya I say Samya बैठो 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 लो भाई Samya वो सारा भी अब मदद के लिए कह रही है मुझसे कि हादिया को ले के आओं मैं क्या सारा ने तुम से खुद बात की ये? आँ औरे मेरा दिल तो बस समझ लो खुशी से बाख बाख हो गया मतलब हादिया हमें मिल जाएगी सारा हमारे पास है बस सबा को लेके आदा इस घर में और समया इस सब चीज़ों में तुम मेरी मदद करोगी क्योंकि तुम जानती हो के सबा समीना और जबैर के खिलाफ हो चुकी है अब तुम सारा को इस्तेमाल करो कि वो सबा को यहां आने के लिए मजबूर करे फिर वो दोनों मिया भी भी अकेले रह जाएंगे तुम्हारे लालच का खुआ कभी नहीं भरेगा अरे समया जिसे तुम लालच कह रही हो ना वो हुकूक की जग है और मैं बच्चों के हुकूक की जग लड़ रहा हूँ और इसमें साथ दिया जाता है मुखाल्फत नहीं की जाती है इस हुकूक के जग में तुम्हें पता है नुक्सान किसका होगा कुछ अंदाजा तुम्हे अरे जग में नफ्हा नुक्सान नहीं देखा जाता है समया रजल्ट देखा जाता है कि वो क्या निकला मुझे आसार कुछ अच्छे नजर नहीं आ रहे है आसार और हाला तो अब काबू में आ रहे है हमारे देख लेना कुछ तिनों में सब कुछ हमारा होगा मुझे अफसोस है जफर लेकिन इन सब में में तुम्हारा साथ सिर्फ हादिया की वज़ा से दे रही हूँ जल तुम्हें अंदाजा हो जाएगा कि तुम मेरा साथ की दे रही है पूरी तस्वीर खुल के तुम्हारे सामने आ जाएगी ताह अफ्ट अफ्ट झाल तुम्हार तुम्हार झाल तुम्हार प्ला तुम्हार इसके पास हमारा फून नमट कहांसे आ गया? यह पज़ात मच्चों है ना, उसी इने बख दिया होगा हलो हाँ हलो रानी आए तुने मेरा फून ऊठाय लिया उखना तेरा मत बड़ा नुक्सान होने वाला था तो यसे भागी यह मेरे पास से जैसे जिन से पादी भागता है क्या होगया बुल जारे माड़े का फून चून किया तुने तु भूल वही रानी, तु अब भी मेरी बीवी है, और शोहर को बीवी की याद तो आएगी ना? मज़ तेरी याद आई, दिल से राह ली जा, तेरे को फोन कर दिया ओ, बस कर तू अपना ड्रामा, बस कर देख रानी, तेरे दिल में अब भी मैं ही हूँ अगर नहीं होता ना, तो तू फोन नहीं उठाती याद भी तुझे खुद लगता है, कि तूने मेरे साथ बुरा गिया है अगल जारे, जाद है ना, खुछ होने की ज़रुद रहा है मैंने थाड़ फोन इसी वज़ा से उठाया है, कि ताड़े दिल को चरण मिले, ठाकर मेरी आवाज चुनके ताड़े को सुकून आ जाए देख गल जारे, मारे कोई ना, थाड़ी गंदी आवाज ना सुननी है, ना थाड़ी मलू सकर देख रही है आज के बाद तुने मारे को फोन किया ना, तो थाड़े लिए अच्छा ना होगा, मारे गुस्से से तू अच्छे से वाकिफ है तून तो बंद्नियों करानी, अब जो मैं खबर सुनाओंगा ना तुझे, तो तू खुद भागी भी मेरे पास आई ए जाए गुल जारे, यह ना धमक्या, तू किसी और को लगाना, समझे, रानी को ना डड़ा तू जो बच्ची तूने अगवा किये न, हादिया, उसके वारिस मेरे पास पहुंच गए है, के, के मतलब इता रहा, मेरे पास केस आया है, के मैं उस बच्ची को ढूंड कर निकालू, और तस्वीय भी भेजिये, और मोटी रकम का वादा भी किया है, मुस, एक रानी, मैं तो अपनी किस्मत है रान हूँ, कि किस्मत ऐसा भी साथ देती है, अगर सच बोलू न, रानी, तो मैं तो मायूस हो गया तो तेही द्रफ से, रखता है, अब यह हमारा साथ बाकी है, तू शरापस से आजा मेरे पास परना तेरे तक पहुचना मेरे लिए मुश्किल नहीं है, समझी? जफर भाई, आप समझें, बच्ची आपको मिल गई, अच्छा, वाकिए, इतनी जल्दी, जफर भाई, अब यह मेरा काम है, बच्ची आपको मिल जाएगी, और मेरा हिसाब भी चुक्ता हो जाएगी, आँ, हमारा तुम्हारा कोई पुराना हिसाब किताब बाकी है, क्या? नहीं, लेकिन किसी और से हिसाब किताब है, हाँ, मुझे लग रहा था, इसलिए तुम्हारा नाम मेरे दमाग में आया, पर भाई, आपको यह काम कर तो रहा हूँ है, लेकिन इतना असान नहीं है, बहुत जोर लगाना पड़ेगी, यह तिरे जोर का मुझे पता है, मेरा आइसान भी याद रख, यह काम आपके आइसान से बड़ा है, इसलिए खर्चे के लिए तैयार है, मुझे यकीन है, आप लोगों ने जरूर पुलिस से रापता किया होगा, बेलकु नहीं, सिदा तुझे कॉल की है, इसलिए कि तुम सुराव लगा सकते हो, बस्तो एक हफते की अंदर-अंदर बच्ची आपके पास होगी, अरे वाह, यह तो कमाल हो जाएगा गुलजारे, इतनी जल्दी तो मैंने भी नहीं सोचा था, जो भी तेरा खर्चा पानी होगा, वो मैं तुझे दिलवा दूँगा, बस किसी भी सूरत पर बच्ची मेरे हावाले क करनी है, ठीक है? बस आप खर जाके अराम करें, समझे बच्ची आपको बिल गई है, और बड़ बसूख से कह रहा है गुलजारे, तेरा नाम ऐसे ही तो नहीं है, लेकिन एतियात से, समझा, और हाँ, मुझे ये काम पाउट चल दी चाहिए, ठीक है? बेफिकर हो जाया है, लगता है कि तु लाइन पे आ रही है, जद्ध कोई उसे आ दी ना करना, इबना तु ना मारी आवाज, ना मारे फून का जिकर किसी से करेगी, वरना हाद्य का कहा लोगा, कोई सहारा, हेहरसी गई जिंदगियों, मिलाना कोई सहारा। सम्या, अरे सम्या, लो भाई, हादिया की तस्वीर हमने सेंट कर दी, अब एक हफते बाद हादिया हमारे पास आ जाएंगी। इसे एक बात बता दूमे, जुबैर कितनी भी कोशिश कर लेता, हादिया को नहीं तलाश कर सकता था, ये गुलदारा ही है, देख लेना, कैसे हादिया को ढूंड निकालता है, अब हादिया सीधी हमारे घर आएंगी, और हादिया और सारा हमारे घर में रहेंगे, और हमारे घर की राउनक बढ़ जाएगी, ठीक कह रहो, जफर तू, लेकिन मेरी मानो, तो एक मरतबा जोहूर भाई से रापता कर लो, क्योंकि मसला तो उनको ही हल करना है न, उनके इल्में ये सारी बाते होनी चाहिए, हमने जामिन तो उनी को बनाया था न, अगर हो सके तो उनसे सल क्या समझदारी की बात की है, अब सोच रही हो, तुम बिलकुल मेरी तरहा, करते हैं, जोर वाई से बात, करते हैं, हाहा, तुम्हारी पहले उनसे बात हुई है न, तच्फीन पर अच्छी बात हुई थी मेरी, नंबर भी लिया था मैन उनका, अब बात करके देखता हूं क् जब जुबैर और समीना उनसे बात कर सकते हैं, तो हम क्यों नहीं कर सकते भाई? बिलकुल, जफर. हल तो वही निकालेंगे. उनके ही हाथ में सब कुछ है. हाँ. सबब बिटा, खाना लग गया है, खाना खालो. फुपो, मुझे भूख नहीं, मैं अब बात में खालू. बिटा, तुम्हारे फुपो और जहूर अंकल खाने पे बैठ गये, थोड़ा सा खालो. जहूर अंकल आये वे? फुपो आपने मुझे बताया क्यों नहीं? अब बता रही हूं न? फुपो, आपको मुझे एए बात पहले बतानी चाहिए थी. मुझे उनसे मिलना था. बिटा, अभी वो खाना खा रहे हैं, तुम मिलने ना उनसे. फुपो, आपको पता है. आपको पता है मुझे उनसे क्या जरूरी बात करनी है. हाँ, पता है मुझे. लेकिन अच्छा थोड़ी लगता है कि पहली दफ़क आने पर आये हैं और तुम उनसे पैसे मागने बैठ जाओ ये तो बद तहजीबी है ना फुपो आपको कुछ नहीं पता आप में तो वादा किया था ना कि आप मेरा साथ देंगी तो मैं कब पीछे हट रही हूँ अब देखो अगर उन्होंने मना कर दिया तो फिर क्या इज़त रह जाएगी हमारी फुपो ये मेरा मामला है मैं इसको खुद हैंडल करनूगी देखो सबा अभी तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगी बाद में देखेंगे हो जाएगी बात फुपो ये गलत है सबा मैंने कहा ना कि मैं बात करूंगी तुम नहीं करोगी बुलाती हूँ अभी थोड़ी देर में तुमें अब क्या करूं अज़र ने नहीं मुश्किल में डाल दिया है जफर पैसे देगा नहीं ना ही उसके पास हैं लगता है समीना से बात करनी पड़ेगी एक ये लड़का भी ना इसे कोई बात समझवें नहीं आती इतनी जल्दी इतनी बड़ी रकम का कैसे हरेंज होगा हलो अम्य आपने समीना अंटी से बात की अज़र इतनी बड़ी रकम है अगर मैंने बात कर भी ली तो एक दिन में इतने पैसे नहीं मिल सकते बिटा किसी के घर में इतनी बड़ी रकम मौझूद नहीं होती अम्य आप समझ यूने रही है मैं सच में बहुत डिस्टरब हूँ तभी आपकी मिननते कर रहा हूँ अज़र अगर मेरे पास पैसे होते न मैं तुम्हें फॉरण दे देती थोड़ा सा ठहर जाओ सबर करो बिटा अम्य मुझे आज रात को जवाब लेके दे मैं आपका बेटा हूँ आप अपने बेटे के लिए जरा भी कुछ नहीं कर सकती हाँ हाँ बिटा मैं जरूर करूँगी लेकिन देखो सारा का नाम लेकर पैसे मागना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा बिटा अम्य आप एक बार तो बात करके देखें वरना मैं खुछ समीन अंडी से बात कर लूँगा बस कर दो अजर तुम्हें फॉन करने की कोई ज़रूरत नहीं है एक ही बात की रट लगा के रखिए तुमने अपने बाप की तरह इस लटके बाद तो लगता है जिनका असर हो गया है या पिर उसकी नई बीवी या किन उन उसे बठिया बढ़ा रही होगी वरना ये दिर का बहुत साफ था हाई कैसे मेरे बच्चे पर उसने कोई तावीज वगएरा तो नहीं कर दिये समझ में नहीं आता जहुर बाई कैसा लगा खाना जे बिलकुल खाना तो बहुत उम्दा और लजीज था अचा जहुर बाई मैंने असल सूरत तो आपको बता दी जी मैं समझ रहूं आपकी बात लेकिन आप सभा बेटी को तो बुलवा ले ताके उसके सामने हो बात वो अभी खाना खाके आजाती है जहुर बाई जैसा कि आप जानते है समीना जो है वो इस खानदान की बड़ी है और यही वज़ा थी कि सारा इक्तियार इसने आपको सोब दिया था कि जो भी है आप जो फैसला करेंगे वैसा होगा अब मेरा खियार यह है आए फैस नहीं यह जह मेरा है अ वह वह भी जहुर बएड़ी ज़ूब्ची झाय भी जरा पीकर देख़िए आप हमारे एक लिज़ कि अवारे ना की इस सरी है बस्सझे तो मैं यह कह रहा था कि अब मेरा खियार यह है कि वट आ उतल्स्मिव आप प समीना पर अइतमाद करते हुए उसे सारा इक्तियार सूम थी क्योंकि इस से जादा तो खेर खुआ कि कोई हो नहीं सकता ना उन बच्चियों का देखें जुबेर साब जब बात इंसाफ की आती है ना तो सब को एक नजर से देखा जाता है मुझ पर जो इतमाद किया गया है इफाज़त से तमाम चीज़ें रखी भी है घर के डाकूमेंट्स, जूल्री, पैसा, केश, जो भी है वो सब लॉकर में रखा हुआ है आप सब मिलकर रासी हो जाएं तुम्हीं ये सब चीज़ें देने के लिए तैयार हूँ जो बच्चीओं की जायदात का जो बठवारा है या उसकी मुझ सिफाना तक्सीर हो सकती है क्योंकि इन्साफ का इख्तियार समीना ने आपको दिया था अब आप एथबार करें समीना पर और उसको ये अख्तियार दे दें ताकि मुझ सिफाना अंदाज में सब कुछ मसला हल हो सके क्यों समीना जे जे बिलकुल यही बात है समीना ठीक कह रही है जरब जहूर का हाल एवाल लेना चाहिए पताता चले कि वो किस रुख पर सोच रहा है हाँ नहीं पोवा पताता चाहिए वाँ इसक्यूज मेरी ओफिस से कॉल आ रही है अटेंड करके पर आपसे बात करो जी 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 जरूर जरूर भाई ये तो रुटा ही गला पड़ते वा नजर आ रहा है तो मुंसिव की कुरसी पर फाइज हो के बैढ़ी है धस छोड़ी नहीं रहा है क्या करें आप बताएं नहीं क्या करना है समझ आते हैं समझ जाएगा तुम बस ऐसा करो के वो सभा से का तो इंसे ना मिल अभी मैंने तो उसे पहले ही जाके मना कर दिया है ठीक है देख लेते हैं हलो जी जी कैसे हैं आप मैं ठीक हूँ आप कूँ आप मुझे जानते हैं बस हमारी बात कुछ कम हुई है तो सोचा के आप से बात कर ली जाए मैं सारा और सवा का खालू हूँ जफर ओ जफर साब अच्छा अच्छा याद आया ओ आप से खावर के गर पे मुलगात हुईती ना अरे भई आप मारे लिए बड़ी खास शख्सियत है बस मेरी मस्रूफियत ऐसी थी के आप से बात नहीं हो सकी तो सोचा के आप से बात कर ले बहुत शुक्रिया बच्छ देखें, जवर साब कभी हमें मौका दें, कभी हमारे घर आएं सारा से मुलागात कर रहें, बड़ा याद करती है आपको असल में वो खावर तथकरा करता होगा ने बच्चियों के सामने आपका तो इसलिए वो आपको याद करती है जे, जरूर हञ़र साब मेरे इल्म अए है कि समीना और जबेर आपके राब्ते में हैं लेकिन मैं किसी और तवियत का आपूब हूँ यह देखें, लालच वालच बिलकुल मैंने करता हूँ, बिलकुल और आप तो जानते हैं कि आजकल तो लोग ऐसे हैं किसी को सलाम भी करते हैं ना तो लालश ना हो तो करते ही नहीं सलाम है ना जी मैं समझ रहा हूँ आपकी इतलागे लिए अर्ज़े के मैं इस वल जुबेर भाई के घर पे हूँ उन्हें ने दावत पे बुलाया है दावत में किया कोई खास काम था जी बस उन्होंने बहुत महबत से दावत पे बुलाया है मुझे फिर तो जहुर साब आप जैकपर से नाजक मन सब पे हैं आप समझ रहे हूंगे कि मैं क्या कहना चाहरा हूँ आप जी मैं समझ रहा हूं तो फिर देखें, मेरी आपसे गुजारिश है, फर्माइए, आप इनकी बातों में मत आईएगा, बिलकुल मत आईएगा, और हो सके तो आप सबसे जरा बात कर लीजिए, कहना क्या चा रहे हैं आप? मैं जाला कुछ तो नहीं कहूँगा, लेकिन आप ये मत समझेगा, कि मैं उनकी बुराई कर रहा हूँ, लेकिन देखें, असल बात ये है, कि ये दोनों मियां बीवी समीना और जुबैर, लालच और हिर्स के मारे हुए, और जो मेरी भांजी है न सबा, उसको बड़ी तकलीफ में रखावाई, अगर आपको यकीन नहीं आ रहा है, तो सबागो बलाएए, और बात पूछ लिए हिसे साब, ये तो आपने मुझे परेशान कर दिया, ये तो मैत अच्छे लोग हैं, अरे नहीं जहुर साब, मुझे पूरा यकीन है इस बात का, कि आपको बलाने का जो मकस है, और कुछ नहीं है इसके लाओ, हाँ, लेकिन जहुर साब, लेकिन मुझे पूरा यकीन है इस बात पर के आप इनसाफ का साथ देख, ठीक है जफर साब, मैं आप से बाद में बात करता हूँ, मेरी बात आप है, अलाहाफिस, जहुर बाई, जहुर बाई सबहर के गर पर आईए आईए बैठी बैठी, खेरियत तो है जहुर बाई, किसका फून आ लिया? बस वो आफिस से कॉल थी अच्छा तो हम क्या बात कर रहे थे? नहीं जुबेर साब, आप पहले सबह को बलवा ले, मुझे उस से बात करना है अभी आ जाती है सबह? जी बिल्कुल बलवा ले, पहले मैं सबह से बात करना हूँ, फिर मजीद कोई बात हो सकती है जोगर भाई, सरकार के तेवर कुछ बदले बदले नदर आ रहा है, खेरियत तो है सब देखे मुझे आपको अंदेरे में नहीं रखना चाहिए आपके खांदान की जैदात का जो भी मसला है, वो मैं आप सब के सामने बेट कर डिसकस करना चाहता हूँ ताके किसी के साथ भी कोई जैद्ती ना हो, वो तो ठीक है जोगर भाई, लेकिना आप समझ नहीं रहा है आपकी इतला के लिए अर्ज़े के मुझे जफर की कॉल आई थी, सबा के खालू की, वो तो कुछ और ही बात कर रहे है बलके माज़रत के साथ, वो तो बहुत बुरा बला कहे रहे थे, वो तो कहे रहे थे कि आप लोग सबा के साथ बहुत जल्म ज्याद्ती कर रहे हैं आप कुछ भी कहें, मैं ये फैसला तीनों बेनों से मिलकर करूँगा और अगर अभी सबा नहीं आ सकती, तो मैं उसे आफिस बुला कर बात कर लूँगा अब यहाँ कोई बात नहीं होगी, ताकि किसी के साथ कोई ज्याद्ती नहोगा चलता हूँ, इजादत दीजे अशला है, वो जो है ना जफर, ये फिर उसी अभी सुनेगा मुझसे, फिर उसने कोई ये किये, इसको कैसे पता चलता है कि हमारे पास कौन आ रहा है, कौन जा रहा है पीछे ही पढ़ गया यार, मैं इस, क्या करो इसका? झालता है